जय हिंद दोस्तों। तो आज हम लोग जानेंगे class tenth mathematics exercise 1.2 का प्रश्न संख्या एक। एक नंबर प्रश्न लिखा है, सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो क्या करना है, इसको सिद्ध कर देना है कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो ये सबको पता है अपरिमेय है, लेकिन सिद्ध करके इसको दिखाना पड़ेगा कि यह अपरिमेय संख्या है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको मान लेंगे कि यह परिमेय संख्या है, तभी तो सिद्ध होगा ना। तो लिखे हैं कि माना कि माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। रूट पाँच को क्या मान लिया जाएगा, परिमेय संख्या है। इसलिए परिमेय संख्या की परिभाषा से, परिमेय संख्या की परिभाषा से, परिमेय संख्या की परिभाषा से, तो परिमेय संख्या की परिभाषा क्या होता है, जिसको p बाई क्यू के रूप में लिखा जा सके, जहां p और q कोई पूर्णांक होता था, q not equal to zero. तो रूट पाँच किसके बराबर हो जाएगा, p बाई क्यू के बराबर हो जाएगा, p बाई क्यू के बराबर हो जाएगा। रूट पाँच होगा p बाई क्यू के बराबर लिख सकते हैं, जहां p और q, p और q कोई पूर्णांक है, कोई पूर्णांक है तथा q not equal to zero. यही ना होता है परिमेय संख्या का परिभाषा कि p और q कोई पूर्णांक होता है q not equal to zero, जिसको p बाई क्यू के रूप में लिखा जा सके, तो p बाई क्यू के रूप में हो गया। और जो परिमेय संख्या होता है उस भाज्य भी संख्या, भाज्य संख्या भी हो सकता है और अभाज्य भी हो सकता है। तो लिखिए कि यदि p और q, p और q में कोई, p और कोई में कोई अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड हो तो इसे सह अभाज्य, सह अभाज्य सह अभाज्य करने पर माना कि माना कि यह एम बाई एन है, यानी कि अगर कोई अभाज्य गुणनखंड होगा तब उसको सभाज्य कर दिए, इसका मतलब क्या है उसमें कोई अभाज्य गुणनखंड नहीं हो चाहिए, होना चाहिए। तो इसको मान लेंगे कि यह क्या है, एम बाई एन है, इसलिए रूट पाँच बराबर एम बाई एन हो जाएगा। इसको एक लगाकर तिरछा तिरछी गुणा कर दीजिए तो रूट फाइव एन बराबर क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा। अब दोनों तरफ वर्ग कर दीजिए, अब दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो दोनों तरफ वर्ग जब कीजिएगा तो स्क्वायर यानी कि वर्ग दोनों तरफ चढ़ा देंगे, यानी रूट पाँच एन का स्क्वायर अब बराबर में एम का स्क्वायर, तो रूट पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पाँच और एन का स्क्वायर हो जाएगा एन स्क्वायर, बराबर में कितना हो जाएगा एम स्क्वायर, एन स्क्वायर का यहाँ पे मान निकाल लीजिएगा तो कितना हो जाएगा एम स्क्वायर बट्टा पाँच आ जाएगा। अब यहाँ पाँच जो है एम स्क्वायर को विभाजित करता है तो एम को भी विभाजित करेगा, तो इसको हम मान लेंगे क्या समीकरण एक मान लेंगे और इसको मान लेंगे समीकरण दो। लिखेंगे कि यहाँ, यहाँ पाँच एम स्क्वायर को विभाजित करता है, पाँच एम स्क्वायर को विभाजित करता है, इसलिए पाँच एम को भी, एम को भी विभाजित करेगा, विभाजित करेगा यानी कि जो संख्या मान लीजिए कि पाँच पच्चीस को विभाजित करता है तो पाँच को भी तो विभाजित करेगा ना पाँच, वही सेम यहाँ पे है कि पाँच जब एम स्क्वायर को विभाजित कर रहा है तो एम को भी विभाजित करेगा। और एक बात ध्यान रखना है कि मानना क्या है कि एम के बराबर मान लीजिएगा, माना कि ये सब में करना पड़ेगा, जो सिंगल रहेगा रूट पाँच रूट सात रूट तीन सिद्ध करने के लिए इसमें सब में मानना पड़ेगा। माना कि एम बराबर फाइव के, ठीक है, एम बराबर फाइव के मान लीजिएगा, तब समीकरण एक से, तब समीकरण एक से, तो समीकरण एक देखिए क्या दिया है, एक रूट पाँच एन बराबर एम है। एम के जगह पर भरना कितना है, एम के जगह पर भरना है फाइव के भरना है, तो रूट पाँच एन बराबर फाइव के भर दीजिएगा। अब इसको लेकर चलिएगा, दोनों तरफ वर्ग कीजिएगा। अब दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर अब दोनों तरफ वर्ग कीजिएगा तो इस पे इस पे दोनों पे स्क्वायर लगेगा, यानी कि रूट पाँच एन का स्क्वायर होगा बराबर पाँच के का स्क्वायर होगा। अब दोनों का स्क्वायर कर लीजिएगा तो यहाँ पे पाँच एन स्क्वायर होगा और यहाँ पे पच्चीस के स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे कितना होगा, पच्चीस के स्क्वायर। अब के स्क्वायर का मान निकालिएगा तो के स्क्वायर का मान निकालेगा तो पच्चीस बट्टा में आएगा, यानी कि पाँच एन स्क्वायर बट्टा पच्चीस हो जाएगा। तो पाँच से पच्चीस को पाँच बार में काट सकते हैं, पाँच पचे पच्चीस, यानी कि के स्क्वायर बराबर कितना निकल गया, के स्क्वायर बराबर निकला एन स्क्वायर बट्टा पाँच। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पाँच एन स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, तो जब एन स्क्वायर को विभाजित कर रहा है तो ये एन को भी विभाजित करेगा, तो इसको मान लिया जाएगा समीकरण तीन। लिखे कि यहाँ यहाँ पाँच एन स्क्वायर को विभाजित करता है, इसलिए पाँच एन को भी विभाजित करेगा, एन को भी विभाजित करेगा। अब यहाँ पे समीकरण दो और तीन से क्या पता चल रहा है कि एन स्क्वायर जो है, एन संख्या जो है विभाजित है, विभाजित हो रहा है, और एक से पता चल रहा है कि एम विभाजित हो रहा है, ठीक है, एम भी विभाजित हो रहा है। और पहले हम मान क्या लिए हैं, पहले यह मान लिए कि यदि पी और क्यू में कोई अभाज्य गुणनखंड हो तो उसे सअभाज्य करने पर मान लिया गया कि एम बाई एन, यानी कि मान लिया गया कि इसका कोई भी फैक्टर अब नहीं है। लेकिन यहाँ पे हम बना रहे हैं तो क्या पता चल रहा है कि यहाँ पे फैक्टर आ रहा है। तो लिखेंगे, कैसे लिखिएगा कि अब यहाँ पे लिख दीजिएगा कि समीकरण, अतः समीकरण एक और दो से यह ज्ञात होता है कि, ज्ञात होता है कि हमारी मान्यता गलत है, हमारी क्या ज्ञात होता है कि हमारी मान्यता गलत है। जब हमारी मान्यता गलत है, हम मान क्या लिए हैं कि एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या यहाँ पे माना गया है, यानी कि जब ये गलत है तो क्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। इसलिए इसलिए रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। ये सिद्ध हुआ लिख देंगे प्रूव्ड, प्रूव्ड लिखिए, चाहे यही साबित करना था लिखिए, चाहे साबित हुआ, चाहे इति सिद्धम, कोई भी लिख सकते हैं। आशा है कि ये समझ में आ गया है। एक बार इस वीडियो को, इस क्वेश्चन को एक बार और देख लीजिएगा ताकि और बेहतर समझ में आ जाए। अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो। दो नंबर प्रश्न लिखा है कि सिद्ध कीजिए कि तीन प्लस दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। इसको सिद्ध करना बहुत ही आसान है, जो एक नंबर सिद्ध किया उतना लंबा है, इसको सिद्ध नहीं करना है, उतना झंझट ही नहीं है इसमें, बहुत ही आसान भाषा में इसको सिद्ध करना है। देखिए इसको भी मान तो मानना ही पड़ेगा कि यह परिमेय संख्या है, ठीक है। तो इसको मान लेते हैं कि माना कि माना कि तीन प्लस दो रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। तीन प्लस दो रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, इसको मान लिया जाएगा। इसलिए परिमेय संख्या परिभाषा से, परिमेय संख्या की परिभाषा से, तो परिमेय संख्या की परिभाषा से हो क्या जाएगा कि तीन प्लस तीन प्लस दो रूट पाँच बराबर पी बाई क्यू, जहाँ पी और क्यू, पी और क्यू कोई पूर्णांक है, कोई पूर्णांक है तथा Q not equal to zero. इतना बात तो लिखना ही पड़ेगा सब में, इतना लिखना पड़ेगा। और इसके बाद से बहुत ही आसान है, एक तरफ क्या है परिमेय संख्या और एक तरफ अपरिमेय संख्या, तो इसमें परिमेय अपरिमेय दोनों मिला हुआ है, तो परिमेय को एक तरफ अपरिमेय को एक तरफ कर दीजिए। तो यहाँ पे तीन को उधर भेजिएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी दो रूट पाँच बराबर पी बाई क्यू और माइनस में कितना दो हो जाएगा, माइनस में तीन हो जाएगा, तीन इधर आएगा तो माइनस में तीन, ठीक है। अब इसका बटा का घटाव कर दीजिए, तो बटा का घटाव तो आता ही है सबको, two root five equal to LCM हो जाएगा क्यू, ये क्यू से भाग दीजिएगा तो पी या माइनस यहाँ पे हो जाएगा थ्री क्यू। टू परिमेय संख्या है, रूट पाँच अपरिमेय संख्या है, तो इसको ला देंगे बट्टा में, गुणा में है तो आ जाएगा इधर तो बट्टा में हो जाएगा, तो रूट पाँच के बराबर कितना पी माइनस थ्री क्यू बट्टा में टू क्यू हो जाएगा। अब यहाँ समझने वाली बात यह है कि हमने सिद्ध कर दिया है कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है और ये वाला जो है परिमेय संख्या है। तो ये बताइए कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या कभी बराबर हो सकता है? चोर और साधु कभी बराबर हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो वही हाल यहाँ पे भी है, तो परिमेय और अपरिमेय संख्या बराबर नहीं होगा। तो लिख देंगे लैंग्वेज यहाँ पे कि यहाँ एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड बायां पक्ष जिसको कहते हैं एल एच एस लिखते हैं। एल एच एस में रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है तथा आर एच एस में पी माइनस थ्री क्यू बटा टू क्यू एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। तो एक परिमेय हो गया और एक अपरिमेय हो गया, तो परिमेय अपरिमेय कभी बराबर नहीं होता है। तो लिख सकते हैं कि L H S not equal to R H S, यानी एल एच एस जो है आर एच एस के बराबर नहीं होगा। अतः अतः हम कह सकते हैं कि तीन प्लस दो रूट पाँच, तीन प्लस दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। इतना ही बस करना था, ये हो गया सिद्ध, ये प्रूव्ड हो गया, साबित हो गया, ठीक है, बस इतना ही करना था, बिल्कुल आसान है। अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं, प्रश्न संख्या थ्री। तीन नंबर प्रश्न लिखा है कि सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्या है अपरिमेय है। क्या सिद्ध करना है कि जो संख्या दिया गया है ये अपरिमेय संख्या है, तीनों को सिद्ध करना है। तो एक नंबर का सॉल्व कर देते हैं, एक नंबर का, ठीक है। सबसे पहले एक नंबर में मान लेंगे कि माना कि माना कि एक बट्टा रूट दो एक परिमेय संख्या, एक बट्टा दो रूट दो एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। ये भी आसान भाषा में सिद्ध हो जाएगा, आसान, उतना लंबा नहीं करना पड़ेगा। इसलिए परिमेय संख्या की परिभाषा से, परिमेय संख्या की परिभाषा से one by root two equal to P by Q हो जाएगा, जहां पी और क्यू, पी और क्यू कोई पूर्णांक है, कोई पूर्णांक है तथा Q not equal to zero. ठीक है, पी और क्यू कोई पूर्णांक है तथा Q not equal to zero है। अब इसको भी तिरछा तिरछी गुणा कर दीजिए, रूट टू का मान निकाल लीजिए। रूट टू से पी में होगा तो रूट टू पी होगा, वन से क्यू में होगा तो क्यू हो जाएगा, इसलिए रूट टू बराबर क्यू बाई पी हो जाएगा। रूट टू बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बाई पी। अब यहाँ देखिए ये जो है रूट टू अपरिमेय संख्या और पी बाई क्यू यानी कि क्यू बाई पी एक परिमेय संख्या है, तो लिख देंगे कि यहाँ एल एच एस में रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है तथा आर एच एस में क्यू बाई पी एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। जब एक परिमेय और एक अपरिमेय हो गया तो दोनों बराबर संभव होगा नहीं होगा, तो लिखेंगे कि L H S not equal to R H S होगा, L H S not equal to R H S, अतः अतः वन बाई रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, वन बाई रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, ये भी सिद्ध हो गया। प्रूफ लिख लीजिए, ठीक है, साबित हुआ प्रूफ। अब ये वाला क्वेश्चन सात रूट पाँच, ये भी ऐसे ही सीध होगा सेम टू सेम। जैसे यहाँ से देखिए ये वाला जो क्वेश्चन बनाया है ना, दो रूट पाँच जैसे है तो उसके आगे क्या किया गया है, ये भाई इधर भेजा गया तो बाटा में आ गया है, इसको भेजा गया है इधर गुणा में, इधर आएगा तो बाटा में होगा। तो इसको भी सीध कीजिएगा तो क्या होगा, सेवन रूट पाँच बराबर पी बाई क्यू लिखिएगा तो सेवन बाटा में आ जाएगा, नहीं रूट पाँच बराबर पी बाई सेवन क्यू होगा। तो L H S R H S करके इसमें भी क्या है लिख लीजिएगा कि ये परिमेय संख्या है और एक अपरिमेय संख्या है। इसी तरह से इसको भी सिद्ध कर सकते हैं, ठीक है। और इसको भी आप लोग दोनों को एस डब्ल्यू में इसको नोट कर लीजिए और इसको बना करके आप लोग कमेंट कर लीजिएगा, उसका रिप्लाई हम जरूर देंगे। एक और क्वेश्चन आप लोग सिद्ध कर लीजिएगा, ठीक है। एस डब्ल्यू में एक और लिख लीजिए कि रूट तीन, रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, इसको भी सिद्ध करके आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। आज इतना ही रहने देते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, धन्यवाद।